अरे कर दो यार सर। बैच, दोनों बैच की chat. Hello everyone, very very good afternoon to all of you. I welcome you all on your own platform PW. मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके खुद के प्लेटफॉर्म PW पे। चलिए जल्दी से आइए, क्लास को ज्वाइन करते हैं, सेशन को ज्वाइन करते हैं और आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। जल्दी जल्दी क्लास को ज्वाइन करते हैं, quickly quickly. Very very good afternoon children, very good afternoon. Class को स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल मैम का एक सवाल रहता है। पहले मुझे ये बताना कि जितना भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ाया था वहां तक सबको सब कुछ क्लियर है, किसी को कोई डाउट, कोई क्वेरी, कोई भी ऐसा पॉइंट जो क्लियर नहीं हुआ है जल्दी से बताइएगा जिससे मैं क्लियर करके फिर आगे चलूं। Yes, very very good afternoon, good evening, good afternoon, good evening, hello, Radhe Radhe. पहले मुझे ये बताओ जल्दी से, क्विकली क्विकली जल्दी से ये बताओ। और दूसरी बात मुझे ये बताओ कि आप लोग को जितना भी हमने लास्ट क्लास में किया था, पढ़ाया था, सबको सब कुछ क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? क्या हम आगे चलें? एकदम समझ आ गया, बिल्कुल क्लियर है, बहुत बढ़िया, कितने होशियार हो आप लोग, है ना। चलो बच्चों, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे राष्ट्रपति के बारे में, प्रेसिडेंट के बारे में, ठीक है। प्रेसिडेंट के बारे में करेंगे, पोल्स होंगे जब हम लोग प्रैक्टिस सेट करेंगे तब पोल्स होंगे, ठीक है। तो आज हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, हम लोग डिस्कस करेंगे प्रेसिडेंट के बारे में, राष्ट्रपति के बारे में डिस्कस करेंगे। यस, क्लियर है? ओके, ये आपका एक नया चैप्टर है। प्रेसिडेंट को स्टार्ट करने से पहले आप सब लोग तैयार हो राष्ट्रपति के बारे में जानने के लिए? यस, ओके, बहुत बढ़िया। 51 ए का इलेवेंथ पॉइंट, बेटा इलेवेंथ पॉइंट कहता है कि 6 से 14 साल तक के बच्चों के माता-पिता की जिम्मेदारी है उन बच्चों को स्कूल भेजना, विद्यालय भेजना, ठीक है। ओके, बहुत बढ़िया। अब मेरी बात सुनो, हम लोग आज स्टार्ट करेंगे प्रेसिडेंट के बारे में, राष्ट्रपति के बारे में। अब राष्ट्रपति के बारे में स्टार्ट करने से पहले मैं आपके नोट्स में ये एक शीट अटैच कर दे रही हूँ, जिससे बच्चों को ये होता है कि मैम कौन सा प्रेसिडेंट कब से कब तक रहे, तब तो मैं आपको पूरी शीट में पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी आपको। सबसे पहले प्रेसिडेंट कौन थे, कब से कब तक रहे, फिर कौन बने, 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 कब से कब तक रहे, पूरे राष्ट्रपति की पूरी लिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है। एक ही जगह आपको सारी लिस्ट मिल जाएगी। क्लियर है बेटा? ओके, नाउ अब मेरी बात सुनो, मैं आपके सामने एक डायग्राम बना रही हूं, उस डायग्राम को ध्यान से देखना और समझना।
एक वर्ड होता है यूनियन। यूनियन को हिंदी में बोलते हैं केंद्र। केंद्र पे सबसे पहले होते हैं राष्ट्रपति, मतलब प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति, ठीक है। अच्छा, प्रेसिडेंट नहीं के बाद कौन होते हैं? वाइस प्रेसिडेंट मतलब उपराष्ट्रपति। वाइस प्रेसिडेंट मतलब उपराष्ट्रपति। इसके बाद होते हैं प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर को हिंदी में अगर बोला जाए तो प्राइम मिनिस्टर को हिंदी में बोलते हैं हम लोग प्रधानमंत्री, ठीक है। इसके बाद होते हैं council of ministers. Council of ministers को हिंदी में बोलते हैं मंत्रिमंडल। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को हिंदी में बोला जाता है मंत्रिमंडल। और इसके बाद होते हैं अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी। इसके बाद होते हैं अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी। ठीक। आप मुझसे ये पूछोगे कि मैम यूनियन पे कौन काम करता है? बच्चों यूनियन पे, सेंटर पे काम करता है पार्लियामेंट, संसद। और संसद कितने स्तंभ होती है जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, और कौन-कौन होते हैं। बेटा हैंड नोट्स तो आप खुद बनवाओगे, मैं अगर क्लास में आपको डिक्टेट कर करके हैंड नोट्स बनवाने लग गई तो ये आपका तो फिर कोर्स कंप्लीट कभी हो ही नहीं पाएगा, पेपर निकल भी जाएगा। क्लास में हैंड नोट्स कौन बनवाएगा भाई, एक बात बताओ, आप ये बताओ मैं आपको डिक्टेट करूँ और आप लिखोगे, ऐसा कैसे पॉसिबल है? और अब दूसरी बात, आपको सारे नोट्स मैं बने बनाए दे रही हूँ, आपको पढ़ना ही तो है केवल। बिल्कुल सही बात है, तीन स्तंभ होते हैं पार्लियामेंट के, तीन स्तंभ होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं? क्लियर? अब बच्चों ये बात सुन लो, एक टॉपिक और होता है जिसको हम कहते हैं स्टेट। स्टेट को हिंदी में बोलते हैं राज्य, ठीक। राज्य पे अगर बात की जाए, राज्य पे सबसे पहले होते हैं गवर्नर। गवर्नर को हिंदी में बोलेंगे तो कहते हैं राज्यपाल, ठीक है। अगर गवर्नर की जगह, गवर्नर के बाद कौन होते हैं? Chief minister. चीफ मिनिस्टर को हिंदी में बोलते हैं मुख्यमंत्री, ठीक है। इसके बाद होते हैं council of ministers. Council of ministers को बोलते हैं मंत्रिमंडल, ठीक है। इसके बाद कौन होते हैं? Council of ministers. Council of ministers को हिंदी में बोलते हैं मंत्रिमंडल। और इसके बाद होते हैं एडवोकेट जनरल महाधिवक्ता। इसके बाद होते हैं एडवोकेट जनरल महाधिवक्ता।
स्टेट को कौन चलाता है? स्टेट को चलाते हैं स्टेट लेजिस्लेचर, राज्य विधानमंडल, और ये कहीं कहीं दो स्तंभ है, कहीं कहीं तीन स्तंभ है। हम मान के चलते हैं हम तीन स्तंभ के बारे में बात कर रहे हैं। सबसे पहले होता है विधानसभा, ठीक है, एक होता है विधान परिषद और एक होता है गवर्नर। विधानसभा, विधान परिषद और गवर्नर। क्या मेरी बात, ये बात समझ में आई? यस। ये डायग्राम आपको बच्चों किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, लेकिन इस डायग्राम के बेसिस पे अगर आपने मेरी बात सुन ली और समझ ली तो सारा काम आपका बन जाएगा। मैं आपसे केवल इतना रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सेंटर को ध्यान पे देख के सुन लो, ध्यान से समझ लो। केवल सेंटर को आप ध्यान से सुन लोगे, ध्यान से समझ लोगे, स्टेट आपको अपने आप लर्न हो जाएगा। कैसे लर्न होगा वो मैं चुटकियों में करा दूंगी, वो मेरी जिम्मेदारी है। क्या मेरी बात यहाँ तक समझ में आई? ये केवल डायग्राम है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का बच्चे मतलब होता है मंत्रिमंडल, है ना, जो मंत्रियों का ग्रुप होता है उसको हम लोग बोलते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। क्या मेरी बात ये समझ में आई यहाँ तक? ये डायग्राम समझ में आया? क्लियर? अब बच्चों ये डायग्राम मैम ने क्यों बनाया है? केवल इसलिए बनाया है जिससे तुम्हें ये पता चल जाए कि केंद्र में कौन-कौन आए और राज्य में कौन-कौन आता है। अब देखो मैम ने ये बात जो डायग्राम में बताई वो ये रही। भाग पांच अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक हम लोग संघ के बारे में बात करेंगे। संघ कार्यकारिणी में सबसे पहले कौन आएंगे? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति, फिर प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, मंत्रिमंडल, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल, महान्यायवादी। क्या मेरी बात यहां तक समझ में आई बच्चों? क्लियर है? अब मेरी बात सुनो, आज का हमारा जो चैप्टर है उसका क्या नाम है? जल्दी से बोलो। आज के चैप्टर का क्या नाम है? जल्दी से बोलो। आज के चैप्टर का नाम है राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन। राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन। क्या आप लोग तैयार हो सारी बातें समझने के लिए? यस। क्या आप सभी लोग तैयार हैं सारी बातें समझने के लिए? जल्दी से बताइए, क्या आप लोग तैयार हैं सब? ओके। अगर मैं बात करूंगी प्रेसिडेंट के बारे में बच्चों, मेरी बात ध्यान से सुनना, क्लास में सब कुछ लर्न हो जाएगा। मेरी बात सुनना बस। राष्ट्रपति आर्टिकल 52, राष्ट्रपति का टर्म कार्यकाल कितना होता है? पांच साल, और ये कितनी बार भी बन सकते हैं, एनी नंबर ऑफ टाइम कितनी बार भी बन सकते हैं। राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? राष्ट्रपति का जो वेतन होता है, सैलरी होती है, मात्र पांच लाख रुपए महीना होती है, ठीक है, ज्यादा नहीं होती है, मात्र पांच लाख रुपए महीना, फाइव लाख रुपीस ओनली, मात्र, ठीक है, क्लियर?
क्लियर? ओके। तीसरी बात अगर बात करेंगे, पेंशन कितनी होती है? पेंशन होती है वेतन का पचास परसेंट, वेतन का पचास परसेंट, ठीक। उसके बाद अगर आप कहोगे कि मैम राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, बच्चों राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारत के मुख्य न्यायाधीश को अगर हिंदी में बोलें तो इंग्लिश में बोलें तो भारत के मुख्य न्यायाधीश को इंग्लिश में बोला जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। शपथ कौन दिलाता है? Chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश। अब ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन होते हैं? सुप्रीम कोर्ट में 33 जज होते हैं और ये 33 जज का जो एक हेड होता है, जो एक हेड होता है उनको हम बोलते हैं chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश। Is it clear? Okay. Next बात अगर करेंगे, अगर कभी भी प्रेसिडेंट को रिजाइन देना है, त्यागपत्र देना है, अगर कभी भी प्रेसिडेंट को त्यागपत्र देना है तो वो हमेशा वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति को देते हैं। कभी भी रिजाइन देना है, त्यागपत्र देना है तो किसको देते हैं? वाइस प्रेसिडेंट को। क्या मेरी बात यहां तक सबको समझ में आई? यहां तक किसी भी पॉइंट में कोई दिक्कत? यहां तक बताओ, केवल मैंने इतना पूछा, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? कार्यकाल कितना है, सैलरी, पेंशन, शपथ कौन दिलाता है, त्यागपत्र किसको देते हैं, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है? जल्दी से बताइए, क्लियर है? ओके, बहुत बढ़िया। अब ये क्वेश्चन, रिजाइन बेटा त्याग पत्र अपना उपराष्ट्रपति को देते हैं, वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति को, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, ऑल क्लियर, वेरी गुड। अब ये बात आती है मैम अगर राष्ट्रपति बनना है तो योग्यता क्या होती है, एलिजिबिलिटी क्या होती है? अगर राष्ट्रपति बनना है तो फिर एलिजिबिलिटी क्या होती है? देखो योग्यता की अगर बात की जाए, अगर आपको राष्ट्रपति बनना है तो सबसे पहली बात ये होती है कि आप भारत के नागरिक, सिटीजन ऑफ इंडिया आपका होना जरूरी है। सबसे पहली बात, सिटीजन ऑफ इंडिया, भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है, ठीक है, आपको भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। दूसरी बात, मिनिमम एज, न्यूनतम आयु, मिनिमम एज 35 साल होनी चाहिए, मिनिमम एज 35 साल होनी चाहिए। मैक्सिमम एज, अधिकतम आयु, नो लिमिट, अधिकतम आयु कोई लिमिट नहीं होती है, ठीक। मानसिक तौर से संतुलित होने चाहिए, मानसिक संतुलित मतलब साउंड माइंड होने चाहिए, मानसिक संतुलित का मतलब होता है साउंड माइंड होने चाहिए, मानसिक तौर से संतुलित होने चाहिए। साथ ही साथ में नो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, लाभ का कोई अन्य पद नहीं होना चाहिए। नो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मतलब लाभ का अन्य पद नहीं होना चाहिए, लाभ का कोई अन्य पद नहीं होना चाहिए। Maximum retirement age, maximum age कुछ भी नहीं होती, मैक्सिमम रिटायरमेंट एज कुछ भी नहीं होती। क्या मेरी बात यहां तक समझ में आई? सीजीआई को प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, सीजीआई का इलेक्शन नहीं होता। ये कोई राजनीतिक पद नहीं है, ये कानूनी पद है। सीजीआई को राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं, जो सीनियर मोस्ट जज होते हैं आपके सुप्रीम कोर्ट के, उनमें से उनमें से प्रेसिडेंट किसी को भी एक सीजीआई के रूप में बना देते हैं। यस, क्या मेरी बात समझ में आई? यहां तक सबको सब कुछ क्लियर है? यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है? जल्दी से सभी स्टूडेंट्स फटाफट कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। यहां तक सबको समझ आ गया? ओके, नाउ दूसरी बात मैम, अगर प्रेसिडेंट का क्या-क्या कारण है कि अगर प्रेसिडेंट की सीट खाली हो सकती है, क्या-क्या कारण है, क्या-क्या रीजन है जिस वजह से प्रेसिडेंट की सीट खाली हो सकती है, क्या-क्या कारण है जिस वजह से राष्ट्रपति की सीट खाली होगी। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात है अगर प्रेसिडेंट की डेथ हो गई है ना, अगर राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई तो तो सीट खाली हो जाएगी, है ना, ठीक है, ओके। प्रेसिडेंट की मृत्यु कब हो, अगर प्रेसिडेंट की मृत्यु हो गई तो उनकी जगह कौन काम करेगा? वाइस प्रेसिडेंट काम करेंगे, उपराष्ट्रपति काम करेंगे। आपने कहा मैम उपराष्ट्रपति भी नहीं है, तो बेटा chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश काम करेंगे। आपने कहा वो भी नहीं है, तो फिर बच्चे सुप्रीम कोर्ट में 33 जज होते हैं, जो उनमें से सर्वोपरि होंगे वो कार्य करेंगे, है ना। कोई भी इंसान, ठीक है, पहले कौन किसको शपथ दिलाता है? अरे जो जिसकी वैकेंसी होगी वो उसको शपथ दिलाएगा। इस दोनों एक साथ थोड़ी ना हटते हैं कि प्रेसिडेंट भी हट गया, सीजीआई भी हट गया, दोनों एक साथ थोड़ी ना आएंगे। जिसका कार्यकाल खत्म होगा उसकी जगह ही तो वही भरी जाएगी, दोनों एक साथ थोड़ी ना भर्ती होते हैं। अच्छा, कोई भी इंसान अगर प्रेसिडेंट की जगह वाइस प्रेसिडेंट की तरह अगर काम करता है तो उनको हम हमेशा एक्टिंग प्रेसिडेंट कहते हैं, ठीक है। हमेशा याद रखना, जो प्रेसिडेंट की जगह टेम्परेरी काम करेगा, अस्थायी काम करेगा, उसको हम हमेशा एक्टिंग प्रेसिडेंट कहते हैं, उनको हम एक्टिंग प्रेसिडेंट के नाम से जानते हैं। कोई भी इंसान एक्टिंग प्रेसिडेंट की तरह कब तक काम कर सकता है?
मात्र छह महीने तक कर सकता है। छह महीने के अंदर हमें नए राष्ट्रपति को चुनना ही होता है, ठीक है? सिक्स मंथ्स के अंदर हमें नए राष्ट्रपति को चुनना ही होता है। क्या मेरी बात समझ में आई? तो अगर राष्ट्रपति नहीं है तो उनकी जगह कौन काम करेंगे? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो भारत के मुख्य न्यायाधीश, वो भी नहीं है तो सर्वोच्च न्यायालय में तैतीस न्यायाधीश होते हैं। तैतीस न्यायाधीश में से जो भी सर्वोपरि होंगे वो काम करेंगे। अभी हम लोग प्रेसिडेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं, हम प्रेसिडेंट के बारे में बात करेंगे। जब हम वाइस प्रेसिडेंट चैप्टर पढ़ेंगे तब हम वाइस प्रेसिडेंट के बारे में बात करेंगे, है ना? नहीं तो ऐसे पूरी खिचड़ी पक जाती है, ठीक है? तो अभी प्रेसिडेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं तो प्रेसिडेंट चैप्टर से रिलेटेड जो भी बात है वो आप करेंगे। क्लियर है मेरी बात? ओके, कोई डाउट तो नहीं? दूसरा रीजन, मैम चलो ये रीजन के अलावा और रीजन बताओ। बच्चे अगर प्रेसिडेंट रिजाइन देंगे, त्याग पत्र देंगे तो भी सीट खाली हो जाएगी। प्रेसिडेंट रिजाइन किसको देंगे? वाइस प्रेसिडेंट को देंगे, उपराष्ट्रपति को रिजाइन देंगे। प्रेसिडेंट हमेशा अपना रिजाइन किसको देंगे? वाइस प्रेसिडेंट को देंगे, उपराष्ट्रपति को त्याग पत्र देंगे। क्या मेरी बात क्लियर है? क्या मेरी बात क्लियर है? अच्छा, तीसरा रीजन हो सकता है राष्ट्रपति के पांच साल पूरे होने जा रहे हैं तो भी सीट खाली हो जाएगी ना। अगर पांच साल पूरे होंगे, अगर पांच साल पूरे हो जाएंगे तो भी सीट खाली होगी। तो हमें पता होता है कि राष्ट्रपति के पांच साल पूरे होने वाले हैं, तो हम लोग छह महीने पहले से ही चुनाव की तैयारी करा के नए राष्ट्रपति को चुन लेते हैं। जिस दिन ये जाएंगे उसके बाद नए राष्ट्रपति को शपथ दिला देंगे। क्या मेरी बात समझ में आई बच्चों? क्या मेरी बात यहां तक आपको समझ में आई? सबको समझ में आ गई? Very good. और लास्ट एक रीजन होता है इंपीचमेंट। इंपीचमेंट को हिंदी में कहते हैं महाभियोग, है ना? राष्ट्रपति का महाभियोग भी होता है और महाभियोग का आर्टिकल है 61। आर्टिकल 61 के तहत हम राष्ट्रपति को हटा भी सकते हैं। हम आर्टिकल 61 पे राष्ट्रपति को हटा भी सकते हैं। मेरे यहाँ चार इक्कीस, वो टाइम का थोड़ा सा हो सकता है क्लॉक आगे पीछे सेट हो, उसको क्यों आप दिल पे लेते हो? यस मैम, प्रेसिडेंट की खाली सीट पर कितने दिन रहते हैं ये तीनों? मैंने ये नहीं कहा कि प्रेसिडेंट की सीट खाली होने पर ये तीनों रहेंगे। अगर प्रेसिडेंट की सीट खाली होगी तो वाइस प्रेसिडेंट काम करेंगे, ठीक है। अगर वो भी नहीं हुए तो सीजेआई, और ये भी नहीं हुए तो ये लोग, ठीक है। कोई एक ही जन बैठेगा मैक्सिमम, ये लिखा तो है छह महीने के लिए काम कर सकते हैं।
क्लियर है बच्चों? अब मेरी बात सुनो। महाभियोग बच्चे पूछते हैं, मैम ये महाभियोग के बारे में बहुत कुछ सुना है, ये महाभियोग होता क्या है? अब एक बात सुनो, इंपीचमेंट को हिंदी में बोलते हैं महाभियोग, और इसके बारे में कुछ बातें अगर आपने मेरी सुन ली तो क्लास के क्लास में लर्न हो जाएगी, इससे क्वेश्चन आ सकता है। महाभियोग का पहली बात, अनुच्छेद इकसठ कहाँ से लिया है? अमेरिका से लिया हुआ है। कहाँ से लिया हुआ है? अमेरिका से लिया हुआ है। क्या हम प्रेसिडेंट को हटा सकते हैं? बिल्कुल हटा सकते हैं। कब हटा सकते हैं? जब हमारे संविधान का वायलेशन होगा, हम लोग के संविधान का वो उल्लंघन करेंगे या वो अयोग्य होंगे तो उन्हें हटाया जा सकता है। दो आधार पे हटाते हैं, अयोग्य होंगे, ठीक है, ठीक है, या तो वो अयोग्य होंगे और या फिर वो क्या होगा? यस, जल्दी से बताइए। ये तो आज मैं पहली बार चैप्टर स्टार्ट कर रही हूँ, आज ये चैप्टर पहली बार स्टार्ट हुआ है। आपको लग रहा है मैं सब पढ़ा चुकी हूँ, वाह वाह वाह, क्या बात है। आपने किसी दूसरे बैच में तो मुझसे नहीं पढ़ा है, है? हाँ, एक बार हुआ है ना, एक बार हुआ है जब प्रेसिडेंट थे आपके जाकिर हुसैन, उनकी डेथ हो गई थी, उस समय वाइस प्रेसिडेंट थे आपके वीवी गिरी, उन्होंने रिजाइन दे दिया था, तब उस समय चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे हिदायतुल्ला, उनको कुछ समय के लिए बनाया गया था। अभी उस पॉइंट पे आएँगे, अंशी आएँगे बेटा, रुको, ठीक है। आर्टिकल 61 हम लोग महाभियोग के बारे में बात करते हैं, अमेरिका से लिया है और दो आधार पर हटाते हैं, अगर वो संविधान को उल्लंघन करते हैं या अयोग्य। आज तक कभी भी भारत के राष्ट्रपति का महाभियोग नहीं हुआ है, आज तक कभी भी महाभियोग नहीं हुआ है। आपने कहा चलो मैम राष्ट्रपति हैं, वो दुर्व्यवहार कर रहे हैं और वो अयोग्य हैं, हमें हटाना है, हमें प्रोसीजर बताओ। तो बेटा या तो लोकसभा या राज्यसभा कोई भी इसके बारे में बात उठा सकते हैं, है ना, ठीक है। ये कोई भी बात उठा सकता है, या तो लोकसभा या राज्यसभा। जो सभा भी बात उठाएगी उसको बिल को प्रारंभ करने के लिए, इनिशिएट करने के लिए एक बटा चार सदस्य का साथ चाहिए होता है। प्रारंभ करने के लिए एक बटा चार सदस्य का साथ चाहिए होता है। इसका मतलब क्या हुआ, अब एक अकेला व्यक्ति राष्ट्रपति को नहीं हटा सकता। हो सकता है एक अकेला व्यक्ति अगर वो कह रहा हो तो उसको उन राष्ट्रपति से कोई पर्सनल लड़ाई हो, कोई पर्सनल उनकी दुश्मनी हो, इसलिए एक व्यक्ति कभी भी नहीं हटा सकता। ये मानो अगर सभा में सौ लोग हैं तो सौ का एक बटा चार कितना हुआ, पच्चीस। मतलब पच्चीस लोग बोले हाँ कि हमें राष्ट्रपति को हटाना है, ठीक है। अच्छा, प्रारंभ करने के लिए एक बटा चार और उसके बाद पारित होगा, पास करने के लिए आपको चाहिए दो बटा तीन सदस्य, दो बटा तीन को अगर मैं परसेंटेज में बोलूं तो छाछठ परसेंट बोले कि हाँ इन्हें हटाओ। मतलब ये मानो कि सौ लोग हैं तो सौ में से पच्चीस लोग मिलकर बोले कि हाँ हम एक बिल लेके आएँगे जिसमें हम हटाने की बात करेंगे, और सौ में से सिक्सटी सिक्स बोले कि हाँ इन्हें हटाओ, ठीक है। और चौदह दिन पहले हम राष्ट्रपति को पूर्व सूचित कर देते हैं। फोर्टीन डेज पहले हम लोग राष्ट्रपति को पूर्व सूचित कर देते हैं कि एक सभा में तो आपके लिए महाभियोग हो रहा है, आप दूसरी सभा में अगर आप कुछ आके अपनी सफाई पेश करना चाहते हो तो आप सफाई पेश करो, अगर आप संतुष्ट हैं तो आप उनको मत वोट करना, वो नहीं हटेंगे। लेकिन अगर दोनों सभा ने राष्ट्रपति के खिलाफ छाछठ परसेंट से मत पारित कर दिया तो राष्ट्रपति हट जाएँगे। पर आज तक कभी भी भारत में राष्ट्रपति का महाभियोग नहीं हुआ है। क्या मेरी बात यहाँ तक समझ में आई? इसमें किसी को डाउट? ये बिल कहाँ आ सकता है? लोकसभा, राज्यसभा कोई भी ला सकता है। लोकसभा लाएगा प्रारंभ करने के लिए एक बटा चार, पारित करने के लिए दो बटा तीन, चौदह दिन पहले पूर्व सूचित करना पड़ता है। क्या मेरी बात यहाँ तक सबको समझ में आई? क्या मेरी बात यहाँ तक सबको समझ में आई? यस और नो? जल्दी जल्दी बोलो, इतना धीरे कमेंट क्यों आ रहे हैं आज? क्लियर? सबको लर्न हो गया? अब देखो, आप लोग ने मेरे से नोट पे समझ लिया है, अब मैं आपको पीपीटी से इंपॉर्टेंट लाइन अंडरलाइन करा दूँगी, सब लर्न हो जाएगा। यस, ये देखो सबसे पहली लाइन लिखी है, लोकसभा और राज्यसभा दोनों सभाओं में से कोई भी ला सकता है, ठीक है, दोनों सभाओं में से कोई भी ला सकता है बेटा, लोकसभा या राज्यसभा में से। चलो अब आओ पीपीटी से पढ़ते हैं। आओ जल्दी से साथ साथ में बोलते चलोगे, कोई चुप नहीं बैठेगा, सब लोग साथ में बोलेंगे जिससे लर्न होता जाए। प्रेसिडेंट भारत के मुखिया होते हैं, प्रेसिडेंट नाममात्र नॉमिनल हेड होते हैं। Supreme commander of defence, defence मतलब होता है आर्मी, नेवी, एयरफोर्स। जल, थल एवं वायु के, जल, थल एवं वायु के ये क्या होते हैं? मुखिया होते हैं। Army, navy and air force, ठीक है, जल, थल एवं वायु के ये क्या होते हैं? मुख्य होते हैं। प्रेसिडेंट राष्ट्रपति किसी भी सभा के सदस्य नहीं होते हैं। इनको भारत का हम प्रथम नागरिक मानते हैं। प्रथम नागरिक क्यों मानते हैं? क्योंकि जब कभी भी जनगणना होती है सबसे पहला नाम राष्ट्रपति का लिखा जाता है, इसीलिए हम प्रेसिडेंट को प्रथम नागरिक मानते हैं। हम प्रेसिडेंट को क्या मानते हैं? हम लोग प्रथम नागरिक मानते हैं।
क्या मेरी बात यहाँ तक सबको समझ में आई? प्रेसिडेंट को हम प्रथम नागरिक क्यों मानते हैं? क्योंकि जब कभी भी जनगणना होती है, सबसे पहले राष्ट्रपति का नाम लिखा जाता है। नॉमिनल एग्जीक्यूटिव का मतलब होता है साइनिंग अथॉरिटी, क्योंकि हमारे यहाँ देखो डेली में नाम आप रियल में रियल में किसका नाम आप सुनते हो? प्राइम मिनिस्टर का। डेली में किन का नाम सुन रहे हैं आप? प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री का नाम सुन रहे हैं ना। डेली में आप किन का नाम सुनते हो? प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री का नाम सुनते हो। क्या मेरी बात यहाँ तक सबको समझ में आई? कोई दिक्कत? यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ तक? क्लियर है? नहीं, पुलिस के नहीं, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, जल, थल, वायु। Okay, now next point, president को शपथ कौन दिलाते हैं? ठीक है, प्रेसिडेंट को शपथ कौन दिलाते हैं? Chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश। ये कौन होते हैं? सुप्रीम कोर्ट में 33 न्यायाधीश होते हैं और इन 33 न्यायाधीश का जो एक हेड होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? मुख्य न्यायाधीश। अगर मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो अपनी जगह जो भी कोई वरिष्ठ सीनियर जज होगा वो शपथ दिला देंगे। प्रेसिडेंट अपनी शपथ में क्या कहते हैं? प्रेसिडेंट शपथ में कहते हैं कि मैं ईमानदारी से कार्य करूंगा, मैं अपने संविधान को, कानून को संरक्षण और बचाव प्रदान करूंगा, preserve, protect and defend the constitution. ये कहते हैं कि मैं अपने आप को भारत के लोगों के भलाई के लिए अपने आप को पूरी तरीके से समर्पित करता हूं। तो राष्ट्रपति शपथ में क्या कहते हैं? ईमानदारी से काम करूंगा, संविधान का संरक्षण और बचाव करूंगा, साथ ही साथ में अपने आप को क्या करूंगा? लोगों की भलाई के लिए वेलफेयर वो करूंगा, डिवोट करूंगा, है ना, लोगों की वेलफेयर के लिए, उनकी भलाई के लिए समर्पित करूंगा। हम लोग उस पर आएंगे, पहले इतना तो कर लो बेटा, वोटिंग पे भी आएंगे, पहले इतना तो समझ लो, है ना, एक एक करके सब पे आएंगे। आज की क्लास प्रेसिडेंट पे, कल की क्लास भी प्रेसिडेंट पे ही होगी, बिल्कुल चिंता नहीं करो, सब कुछ कंप्लीट होगा, ठीक। आर्टिकल 61 क्या कहता है, जल्दी से बताओ। आर्टिकल 61 क्या कहता है? इंपीचमेंट, महाभियोग। साथ साथ में बोलते चलो बच्चों, साथ साथ में इंपीचमेंट, महाभियोग। इंपीचमेंट हम लोग ने अगर कब हटाएंगे? जब राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करते हैं। ये किसी भी सभा में आ सकता है, या तो लोकसभा या राज्यसभा, है ना। कितने दिन पहले हमें पूर्व सूचित करना पड़ता है? चौदह दिन पहले पूर्व सूचित करना पड़ता है, है ना।
नॉर्मल लोग भी बन सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि राष्ट्रपति बनने के लिए कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड हो। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपको दूं, doctor APJ Abdul Kalam. Doctor APJ Abdul Kalam एक ऐसे राष्ट्रपति थे जिनका राजनीति से कोई लेना देना नहीं था, पर फिर भी वो राष्ट्रपति बने। एक अच्छी इमेज तो होनी चाहिए ना सोसाइटी में, है ना? ओके, चौदह दिन पहले हमें पूर्व सूचित करना पड़ता है। कितने दिन पहले पूर्व सूचित करना होता है बेटा? चौदह दिन पहले। उसके बाद ये बिल कितनी परसेंट से पास होता है? दो बटा तीन, मतलब छाछठ परसेंट से पास होता है, है ना? कितने मेंबरशिप से पास होता है? टू बाय थ्री, दो बटा तीन से पारित होता है। बच्चे आप अगर उधर से बोलोगे भी तो मुझे क्लास में सुनाई कैसे देगा, वैसे ही आपको कमेंट करना पड़ेगा, है? लाइब्रेरी में भी हो तो कैसे बोल पाओगे, है ना? बिल्कुल सही बात है, दो बटा तीन या छाछठ परसेंट। इंपीचमेंट कैसा प्रोसेस है? क्वासी जुडिशियल है, ठीक है। राष्ट्रपति अपनी बात रख सकते हैं। कितने रेजोल्यूशन से पारित होगा? दो बटा तीन से पारित होगा। क्लियर है यहां तक? कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? जल्दी से मुझे बताओ, यहां तक किसी को कोई डाउट है? कोई भी ऐसा पॉइंट जो क्लियर नहीं हो, जल्दी से बताओ, फटाफट बताओ, फटाफट फटाफट फटाफट। यहां तक सबको सब कुछ लर्न है? यहां तक सबको लर्न हो गया बच्चों? ओके, प्रेसिडेंट का कार्यकाल कितने समय तक होता है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए, सबके सब बताओ। प्रेसिडेंट का कार्यकाल कितने समय के लिए होता है? पांच साल के लिए होता है। वो अपना रेजिग्नेशन, त्याग पत्र किसको देते हैं? वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति को देते हैं। सैलरी कितनी होती है? वेतन पांच लाख रुपए महीना। रैंक कौन सी है? पहली रैंक है, फर्स्ट रैंक है, रैंक फर्स्ट है, फर्स्ट रैंक है, है ना? क्या ये दोबारा चुने जा सकते हैं? कितनी बार भी चुने जा सकते हैं, है ना? क्या ये दोबारा चुने जा सकते हैं? कितनी बार भी चुने जा सकते हैं, एनी नंबर ऑफ टाइम, है ना? कितनी बार भी चुने जा सकते हैं, any number of time. Yes, okay, very good, बहुत बढ़िया। अच्छा, अगर राष्ट्रपति रिजाइन देंगे तो फिर उनकी जगह कोई भी काम करेगा तो एक्टिंग प्रेसिडेंट कितने समय तक काम कर सकता है बच्चों? छह महीने तक कर सकते हैं। यही बात लिखी है कि अगर राष्ट्रपति का पद खाली होता है, उनकी जगह कोई भी काम करेगा, वो अधिकतम कितने समय तक कर सकता है? छह महीने तक ही कर सकता है। ठीक है, ठीक है। योग्यता बताओ, आपको राष्ट्रपति बनना है? राष्ट्रपति बनना है, योग्यता बताओ क्या क्या चाहिए, जल्दी से बताओ। आपको मैं राष्ट्रपति बना रही हूँ, योग्यता बताओ क्या क्या चाहिए।
आप अगर एग्ज़ाम के पैटर्न को देखोगे ना तो एग्ज़ाम के पैटर्न में कॉन्सेप्ट आते हैं। रटने वाली चीज़ें तो आप रट तो खुद ही सकते हो, है ना? रटने वाली चीज़ें तो आप खुद भी रट सकते हो बेटा, रटने वाली चीज़ों में कुछ समझाने का थोड़ी ना होता है। जो समझाने वाला पॉइंट है उनको समझो, और जो अब क्वेश्चंस आते हैं वो कॉन्सेप्ट से आते हैं, ठीक है? जो क्वेश्चंस आते हैं वो कॉन्सेप्ट से आते हैं। ये सारे नोट्स एग्ज़ाम ओरिएंटेड हैं, जिस तरीके से एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है? हाँ जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही बात है, भारत का नागरिक होना चाहिए, मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? पैंतीस साल। मैम ने बताया था लाभ का कोई अन्य पद नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास कोई लाभ का कोई अन्य पद है तो आप पहले त्याग पत्र दो, वहाँ से रिजाइन दो, रिजाइन देने के बाद आप शपथ लोगे, ठीक है? रिजाइन दो, रिजाइन देने के बाद आप शपथ लोगे। आप वापस कितनी बार भी चुने जा सकते हो, वो कोई दिक्कत नहीं है। लोकसभा का सदस्य बनने योग्य होना चाहिए, ठीक है? साउंड माइंड, मानसिक तौर से संतुलित होने चाहिए, है ना? दिवालिया घोषित नहीं होने चाहिए। दिवालिया घोषित नहीं होने का मतलब कि कर्ज लिया है, कर्ज अदा नहीं कर रहे हैं। दिवालिया होने का मतलब लोन लिया है, लोन रिपे नहीं कर रहे हैं, कर्ज लिया है, कर्ज अदा नहीं कर रहे हैं। रिटायरमेंट एज कितनी होती है बच्चों? मैक्सिमम एज कितनी होती है राष्ट्रपति की? रिटायरमेंट एज, मैंने ये नहीं कहा कि वो मेंबर है, मैंने ये कहा है कि योग्य क्वालिफाइड होने चाहिए। क्वालिफाइड कैसे, उस पॉइंट पे आ रही हूँ, एक सेकंड रुक जाओ। Maximum age no limit, maximum age no limit होती है, कोई लिमिट नहीं होती, ठीक है। अच्छा क्वालिफाइड, हाँ पैसे लेके भागे नहीं होने चाहिए, वो तो बेटा, बेटा वही आ गया ना दिवालिया में। क्वालिफाइड का मतलब होना चाहिए, जैसे मैंने आपको कहा एपीजे अब्दुल कलाम का कोई राजनीति से कोई लेना देना नहीं था, पर फिर भी वो राष्ट्रपति बने। मेरी बात सुनना, जो भी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति राष्ट्रपति के पद के लिए उम्मीदवार की तरह खड़े होते हैं, एक कैंडिडेट की तरह तरह खड़े होते हैं, वो ऐसे व्यक्ति होने चाहिए जिनको कम से कम 50 elector as a proposer and 50 elector as a seconder मिले। मतलब 50 सदस्य ऐसे होने चाहिए जो एक प्रत्याशी और अन्य 50 अनुमोदक के रूप में होने चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ये मानो कि कम से कम 50 लोग उनके नाम को प्रपोज करें, उनके नाम को आगे बढ़ाएँ, क्या कि ये राष्ट्रपति बन सकते हैं, और अन्य 50 इनको सपोर्ट करें। मतलब कम से कम 100 लोग ऐसे होने चाहिए जो उस उम्मीदवार को आगे बढ़ाएँ कि आप राष्ट्रपति बनने के लिए खड़े हो जाओ।
क्या मेरी बात समझ में आई? दूसरी बात, जो भी उम्मीदवार राष्ट्रपति पद के लिए बेटा खड़ा होता है उसको पंद्रह हजार रुपए, फिफ्टीन थाउजेंड वन फाइव, पंद्रह हजार रुपए आरबीआई में सिक्योरिटी डिपॉजिट के रूप में देना अनिवार्य है। फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज, पंद्रह हजार रुपए आरबीआई में सुरक्षा जमा राशि के रूप में देना अनिवार्य है। अगर टोटल वोट्स का उसको मिनिमम वन बाय सिक्स, एक बटा छह मत प्राप्त नहीं होंगे तो उसकी सिक्योरिटी डिपॉजिट सीज हो जाएगी। तो अगर उनको कितने वोट्स होने चाहिए? मिनिमम एक बटा छह मत प्राप्त होने चाहिए। अगर कुल मत का एक बटा छह मत प्राप्त नहीं होंगे तो सुरक्षा जमा राशि जब्त हो जाएगी। क्या मेरी बात समझ में आई? क्या मेरी बात समझ में आई? पक्का? अब मेरी बात सुनो, ठीक? अब बच्चों मेरी बात सुनो, यही बात लिखी है, कम से कम 50 लोग उनके नाम को आगे बढ़ाएँ और अन्य 50 लोग उनके नाम को बोलें कि हाँ आप राष्ट्रपति पद के लिए खड़े होइए। हर उम्मीदवार को पंद्रह हजार रुपए आरबीआई में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि एक सरकारी बैंक है, केंद्रीय बैंक में जमा करना अनिवार्य है। अगर वो कुल मत का एक बटा छह कम से कम मत नहीं पाएँगे तो सुरक्षा जमानत राशि जब्त हो जाती है। कोई डाउट तो नहीं है बच्चों यहाँ तक? यहाँ तक क्लियर है? अच्छा, अनुच्छेद इकहत्तर कहता है कि अगर कभी भी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतभेद हुआ तो हमेशा निर्णय सर्वोच्च न्यायालय देगा, सुप्रीम कोर्ट देगा। ठीक है बेटा, अनुमोदक और प्रत्याशी यही तो समझाया कि 50 सपोर्टर और 50 प्रपोजर होने चाहिए, कि 50 उनके नाम को प्रपोज करे और अन्य 50 उनके नाम को सपोर्ट करे। ठीक है, अब मेरी बात सुनो, आर्टिकल 71 कहता है कि आर्टिकल 71 कहता है कि अगर कभी भी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतभेद होंगे तो उसका निर्णय कौन देगा? उसका निर्णय सुप्रीम कोर्ट देगा, है ना। वैसे चुनाव के मतभेद में इलेक्शन कमीशन काम करता है, निर्वाचन आयोग, लेकिन इन दोनों के केस में नहीं करता। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के केस में कौन निर्णय देगा? सर्वोच्च न्यायालय देंगे। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय निर्णय देते हैं। क्या मेरी बात समझ में आई? क्या मेरी बात यहाँ तक समझ में आई? तो कभी भी अगर मतभेद होगा तो इनका निर्णय कौन देगा? सर्वोच्च न्यायालय निर्णय देते हैं। हमेशा याद रखना बच्चों, हमेशा याद रखना कि ये देखो क्या लिखा है, ही शुड नॉट बी, मतलब ये किसी भी सभा के सदस्य नहीं होने चाहिए। ये किसी भी सभा के सदस्य क्यों नहीं होने चाहिए? क्योंकि हमने योग्यता में लिखा है कि लाभ का कोई अन्य पद नहीं होना चाहिए, है ना? नो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, लाभ का कोई अन्य पद नहीं होना चाहिए। ये किसी भी सभा के सदस्य नहीं होने चाहिए और ये अगर किसी भी सभा के सदस्य हैं तो उनको वहां से सीट को रिजाइन करना पड़ेगा, वहां से ये त्यागपत्र देंगे तब शपथ लेंगे, ठीक है। ये किसी भी सभा के सदस्य नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये क्या आपने कर दिया, पंद्रह हजार इंटू सौ, ये क्या कर रहे हो आप? वो तो सौ लोगों का सपोर्ट चाहिए, जो उम्मीदवार खड़ा होगा केवल वो ही तो अपनी फीस भरेगा, जो उनको सपोर्ट कर रहा है वो थोड़ी ना सब लोग फीस भरेंगे। अगर आज मैं कोई एग्जाम के लिए फॉर्म भरूंगी तो फॉर्म तो फॉर्म की फीस तो मैं ही भरूंगी ना। जो लोग मुझे कह रहे हैं कि तैयारी करो, चलो तुम पढ़ाई करो, वो लोग अपनी अपनी फीस थोड़ी ना भरेंगे भाई। जो उम्मीदवार होगा वही तो फीस भरेगा। पंद्रह हजार इंटू सौ कहाँ से हो गए भाई? बात समझ में आ रही है? जो उम्मीदवार है केवल वही भरेंगे पंद्रह हजार रुपए। सौ लोग तो केवल सपोर्ट करने वाले हैं, उनका नाम आगे बढ़ाने वाले हैं कि तुम राष्ट्रपति बनो, उनको आगे बढ़ा रहे हैं। ठीक है बेटा, क्या मेरी बात समझ में आई? ओके, ये मत सोचो कि सौ बेचारे वो वोट ही नहीं, वो कहेंगे नाम ही नहीं बढ़ाएंगे, वो कहेंगे लो यार राष्ट्रपति तो मुझे बनना नहीं, मैं अपनी जेब से पंद्रह हजार रुपए क्यों डालूं। अच्छा, कहाँ लिखा है एवरी, बताइए जरा, बताना जरा बेटा कहाँ लिखा है एवरी, मैं देखूं भी कहाँ इस एवरी, कहाँ है इसकी एवरी, मैं भी अभी एवरी काटू, कहाँ लिखा है बताओ जरा। एवरी कैंडिडेट, प्रभुदेव ये क्या लिखा है? कैंडिडेट मतलब क्या होता है बेटा? उम्मीदवार। ये क्या लिखा है? कैंडिडेट मतलब क्या होता है? उम्मीदवार, है ना। एवरी कैंडिडेट का मतलब उम्मीदवार। ये नहीं लिखा है कि जो सपोर्ट कर रहे हैं वो भी जमा करें। एक को बंदा सपोर्ट नहीं करेगा, वो कहेगा हम क्यों भरेंगे पंद्रह हजार रुपए, भाई तुमने बनना है बनो, नहीं बनना है मत बनो। ये बताओ, बात समझ आ रही है बेटा? एवरी का मतलब है उम्मीदवार, है ना। एक अगर तुम सबसे सौ लोगों से पंद्रह हजार डलवाओगी ना, एक बंदा कोई राष्ट्रपति का नाम नहीं देगा, कहेगा तुमने बनना है बनो, पांच लाख रुपए तुमने मिलने हैं, हम क्यों पंद्रह हजार रुपए अपनी जेब से लगाएं, बताओ। ये बताओ हमको, बात समझ आई? समझ आ गई बात? Is governor becoming a president? Governor भी बन सकता है प्रेसिडेंट, जरूरी नहीं है, बिल्कुल बन सकते हैं, क्यों नहीं बन सकते हैं? गवर्नर भी बन सकते हैं प्रेसिडेंट, आम नागरिक भी बन सकते हैं। यस, क्या मेरी बात समझ में आई?
पंद्रह हज़ार एक नहीं है, वो रुपए का साइन है बेटा, ठीक है, वो एक पंद्रह, एक रुपए बचा लेना, एक रुपए ज़्यादा भी नहीं देना है, ठीक है, पंद्रह हज़ार वो एक रुपए का साइन है, ठीक, दिल पे नहीं लेना, एक रुपए बचा लेंगे, क्लियर है, एक रुपए बचाएँगे हम लोग, ठीक है, ओके, हाँ बिल्कुल बन सकते हो, बिल्कुल आप भी बन सकते हो, पैंतीस साल के हो आप, ये बताओ पहले मुझे, योग्यता तो देख लो पहले, <laughs> ठीक है। अब मेरी बात सुनो, किसी भी सभा के सदस्य नहीं होने चाहिए, और अगर आप किसी भी सभा के सदस्य हो तो पहले आप वहाँ से रिजाइन दोगे फिर शपथ लोगे, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। बढ़िया। अब मेरी बात सुनो, लाभ का कोई अन्य पद नहीं होना चाहिए, ठीक है, बहुत बढ़िया। उसके बाद इनको सारे खर्चे मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा। शॉर्ट में समझ लो कि अगर आप राष्ट्रपति उप, समझ लो शॉर्ट में, सारे खर्चे कौन देगा? सारे खर्चे सरकार देगी। और ये खर्चे कौन डिसाइड करेगा? संसद डिसाइड करेगी, है ना। सारे खर्चे कौन देगा? संसद से सारे खर्चे जाएँगे, सारे खर्चे, ठीक है, क्लियर है, ओके। उसके बाद याद रखना कि जितनी सैलरी पे हमने उनको ज्वाइनिंग कराई है ना, तो हम उनके साथ धोखाधड़ी नहीं कर सकते हैं कि अगर हमने उनको पाँच लाख पे ज्वाइनिंग कराई है, दो साल हमने पाँच लाख दिए, तीसरे साल हमने कहा चलो चार लाख ले लो, ये काम मत करना, ठीक है। जितनी सैलरी पे आप ज्वाइन कराते हो उनके पूरे कार्यकाल के समय आप उनकी सैलरी को कम नहीं कर सकते, ठीक है। आप जितने समय पे ज्वाइन करते हो उतने समय, जितनी सैलरी पे आप उनकी सैलरी को कम नहीं कर सकते। बेटा ये बात मैंने आपको पढ़ा दी है, वही बात एक डायग्राम के रूप में मैं बता दे रही हूँ। इसमें ये लिखा है कि अगर राष्ट्रपति नहीं हुए तो उनकी जगह कौन काम करेगा? वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति, ठीक है। अगर उपराष्ट्रपति भी नहीं हुए तो उनकी जगह कौन काम करेंगे? प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री काम करेंगे। और प्रधान ओ, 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 वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं हुए तो कौन काम करेंगे? Chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश। और अगर वो भी नहीं हुए तो सुप्रीम कोर्ट के तैंतीस जज हैं, जो सबसे सीनियर होंगे वो काम करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में तैंतीस जज हैं, जो सबसे सीनियर होंगे वो काम करेंगे। क्या मेरी बात यहाँ तक सबको समझ आई?
बेटा आज मैंने चैप्टर स्टार्ट किया है, आज कैसे मैम प्रैक्टिस करा दे, तुम हमें ये बताओ। हमें तुम आ, इतनी सी बता दो आज बालक कि बिना पढ़ाए हम तुमको क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दें तो हमसे यही कहोगे कि मैम अभी आपने पढ़ाया तो है नहीं, क्वेश्चन आप पहले करा देते हो, हैं। अब मैम समझदारी से कर रही हैं, पहले पढ़ा के फिर तुमको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएँगी, तो तुमने सब्र है नहीं। मैम तुमको कब क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कराती है? यस, हमेशा मैम क्वेश्चन प्रैक्टिस कराती है, तुम्हें बोलने का मौका नहीं देती हैं। जब मैम के पास समय होता है जैसे तुरंत प्रैक्टिस कराती हैं, अलग से क्लास लगवा लगवा प्रैक्टिस कराती हैं। हैं? टॉपिक कैसे खत्म हो गया? हम कल भी पढ़ाएँगे राष्ट्रपति। अभी आज तो हमने राष्ट्रपति के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़े हैं, कल हम राष्ट्रपति के अधिकार भी तो पढ़ ले, उनके पास कौन-कौन अधिकार है ये भी तो पढ़ लो कम से कम। यस, क्या मेरी बात समझ में आई? तो पहले ये भी तो पढ़ लो। तुम बताओ, हमने हम तो तेज हो लेंगे, हम अभी तुम्हें ऐसे सवाल करा देंगे तुम सब लोग लौट जाओगे, कहोगे मैम ये क्या हो गया, आपने पढ़ाया है नहीं, आप सवाल पहले ले आते हो। बताओ तुम सब लोग को लौट, लौट जाओगे तुम लोग। अभी हम कल सवाल लेके आते हैं, अभी तुम लोग रुको फिर। <laughs> सॉरी की बात नहीं है, सॉरी की बात नहीं है, मैं मजाक कर रही हूँ, दिल पे मत लिया करो। क्लियर है यहाँ तक? पहले मुझे ये बताओ, क्लियर है पक्का? अच्छा चलो आओ तुम लोग से मैं ओरल क्वेश्चन पूछ लेती हूँ आज। भाई कभी-कभी मैम को मौका तो मैम तो क्वेश्चन प्रैक्टिस डेली करा दे, डेली रिवाइज नहीं कराती है, ओरल क्वेश्चन तो मैम डेली पूछ लेती है। चलो आ जाओ मैदान में, आओ देखते हैं कौन जीतता है, क्वेश्चन पूछने वाला जीत रहा है या आंसर देने वाला जीत रहा है। चलो आओ जल्दी से बताओ, प्रेसिडेंट का आर्टिकल बताओ, चालू हो जाओ फटाफट फटाफट, रुक जाओ, हम क्वेश्चन की ऐसी झड़ियाँ लगा देंगे, इतने सारे क्वेश्चन तुम लोग आंसर नहीं कर पाओगे, जल्दी करो। प्रेसिडेंट का आर्टिकल बताओ। बिल्कुल सही बात है, 52। अच्छा ये बताओ राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? कमेंट बॉक्स को दौड़ा डालो जल्दी से। राष्ट्रपति का कार्यकाल, राष्ट्रपति का आर्टिकल 52 है। राष्ट्रपति कितनी बार चुने जा सकते हैं? राष्ट्रपति की सैलरी कितनी होती है, वेतन कितना होता है? पेंशन कितनी होती है राष्ट्रपति की? प्रेसिडेंट का पेंशन कितना होता है?
प्रेसिडेंट को शपथ कौन दिलाते हैं? ओथ कौन दिलाते हैं? राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाते हैं? ओथ कौन दिलाते हैं? आठ लाख कहाँ से आ गया? कुछ भी है, कुछ भी। आठ लाख तो मैंने पढ़ाया ही नहीं, पाँच लाख पढ़ाया था, तुमने आधी घंटे में तीन लाख रुपए वेतन बढ़ा दिए। ये क्या हो रहा है देश में? ये क्या चल क्या रहा है देश में? है ये देश में कहाँ से आ रहे हैं ये लोग? तीन आधी घंटे में तीन लाख रुपए महीना बढ़ा डाला। बिल्कुल सही बात है, chief justice of India Bharat के मुख्य न्यायाधीश। प्रेसिडेंट रिजाइन किसको देते हैं? त्याग पत्र किसको देते हैं? प्रेसिडेंट रिजाइन किसको देते हैं? बिल्कुल सही बात है। <laughs> स्पीड ज्यादा है इनकी। सही, सही कह रहे हो, ये बिल्कुल सही कह रहे हो। मतलब आधी घंटे में बच्चे ने तीन लाख रुपए बढ़ा दिए राष्ट्रपति के। राष्ट्रपति दुआ देगा ही नहीं, इतनी दुआ देगा ना, कहेगा हमें ऐसे ही लोग चाहिए अपने <laughs> देश में जो हमारा वेतन ऐसे ऐसे बढ़ाए आधी आधी घंटे में। वाइस प्रेसिडेंट। अच्छा ये बताओ जल्दी से कि जो एक्टिंग प्रेसिडेंट होता है वो कितने समय तक मैक्सिमम काम करता है? एक्टिंग प्रेसिडेंट मैक्सिमम कितने समय तक काम करते हैं? अच्छा ये बताओ इंपीचमेंट का आर्टिकल बताओ, महाभियोग का आर्टिकल क्या है? महाभियोग का आर्टिकल बताइए, इंपीचमेंट का आर्टिकल। महाभियोग हमने कहाँ से लिया हुआ है? जल्दी जल्दी रिप्लाई करो। महाभियोग हमने कहाँ से लिया है? क्या आज तक कभी भी भारत में राष्ट्रपति का महाभियोग हुआ है? आज तक कभी भी भारत में, इंडिया में प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट हुआ है? यस और नो? इंपीचमेंट किस सभा में आ सकता है? लोकसभा में, राज्यसभा में या बोथ, दोनों में? किसी भी सभा में आ सकता है। इनिशिएट करने के लिए, प्रारंभ करने के लिए कितने सदस्य की जरूरत होती है? वेरी गुड, लोकसभा राज्यसभा दोनों में आ सकता है। वेरी गुड, शानदार, बहुत बढ़िया। इनिशिएट करने के लिए, प्रारंभ करने के लिए कितने सदस्य की जरूरत होती है? पास करने के लिए, पारित करने के लिए कितने सदस्य की जरूरत होती है?
पास करने के लिए, पारित करने के लिए कितने सदस्य की ज़रूरत होती है? इनिशिएट करने के लिए एक बटा छः, एक बटा छः और पास, पारित करने के लिए, पास करने सॉरी इनिशिएट करने के लिए एक बटा चार, नॉट एक बटा छः, एक बटा चार, वन बाय फोर और पास करने के लिए टू बाय थ्री, दो बटा तीन, है ना? और दो बटा तीन को परसेंटेज में कितना बोलते हैं? सिक्सटी सिक्स परसेंट, है ना? सिक्सटी सिक्स परसेंट। अच्छा ये बताओ, प्रेसिडेंट को कितने दिन पहले हम प्रायर नोटिस दे देते हैं? हाँ, वन बाय फोर, सही है। कितने दिन पहले हम प्रेसिडेंट को प्रायर नोटिस दे देते हैं, पूर्व सूचित कर देते हैं? कितने हजार रुपए उम्मीदवार को जमा करने होते हैं और कहां पर जमा करने होते हैं? फोर्टीन डेज, वेरी गुड। कितने हजार रुपए जमा करने होते हैं और कहां पर जमा करने होते हैं? बिल्कुल सही बात है, पंद्रह हजार रुपए और आरबीआई में। कितने वोट नहीं मिलेंगे तो जमानत राशि जब्त हो जाती है, सिक्योरिटी डिपॉजिट सीज हो जाती है। कितने वोट अगर नहीं मिलेंगे तो सिक्योरिटी डिपॉजिट सीज हो जाएगी। बिल्कुल सही बात है, वन बाय सिक्स, अगर एक बटा छह मत नहीं मिलेंगे तो जमानत राशि जब्त हो जाएगी। सबको सब कुछ लर्न हो गया है, यस और नो? क्विकली रिप्लाई। यहां तक सबको सब कुछ लर्न हो गया है, सबको समझ आ गया है, हाँ या ना? और अगर आ गया है तो give me a very good smiley and a thumbs up everybody. Give me a very good smiley and a thumbs up. Very good, बहुत बढ़िया, शानदार। बच्चों हमेशा याद रखना कि great things come from hard work. मेहनत करते रहो, सारी मुश्किल से मुश्किल चीजें आसान होती रहेंगी, आपके सपने साकार होते होंगे रहेंगे और घर वालों का नाम रोशन होता रहेगा। कोई भी चीज टफ नहीं है, अगर आपको टफ लगती है आप मेहनत करते रहो, ठीक है। साउंड माइंड मतलब होता है बेटा मानसिक तौर से संतुलित होने चाहिए, ठीक है। आप मेहनत करते रहो, हार्ड वर्क करते रहो, सारी चीजें संभव है, कुछ भी असंभव नहीं है। यस, क्लियर है? ओके, वेरी गुड, बहुत शानदार, बहुत शानदार बच्चों। फिर यहां तक आप लोग को सबको सब कुछ क्लियर है, बहुत बढ़िया। फिर आज के सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं, हम लोग कल फिर मिलेंगे और आज के लिए everybody thank you so much, take care of yourself, stay very happy and God bless you. Bye.